नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में आपके साथ। मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. दिनांक 10 दिसंबर, दिन गुरुवार। आज का दिन ग्रहों की निगाह से, ग्रहों के इशारे से आप सबके लिए कैसा है, कितना सकारात्मक है, कितना पॉजिटिव है, इसकी जानकारी लेकर के उपस्थित हुआ हूं। मेष से लेकर मीन तक पूरा दिन बेहतर बीते, इसके लिए क्या प्रयोग करना है, यह जानकारी भी लेकर के उपस्थित हुआ हूं। इस बेहतर को करने में आप कितना बेहतर कर सकते हैं, इसको भी लेकर के उपस्थित हुआ हूं। चलिए शुरुआत कर ही देते हैं। ज्योतिष दिशा सत्य की राह panchang मार्गशीर्ष माह कृष्ण पक्ष दशमी तिथि बारह बजकर इकतीस मिनट तक दोपहर, इसके बाद एकादशी। चंद्रमा कन्या में, नक्षत्र आज हस्त रहेगा दोपहर सुबह दस पचास तक, इसके बाद चित्रा नक्षत्र, योग रहेगा सौभाग्य। तदनुसार दिनांक 10 दिसंबर दिन गुरुवार। गुरुवार को राहु काल का समय दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम शास्त्रोक्त वर्जित है, शास्त्र में वर्जित किया गया है। और गुलिक काल सुबह नौ से दस तीस तक, ये कहता है कि आप कुछ भी कर सकते हैं। मेष से लेकर मीन तक आइए अब जान लेते हैं आज की प्यारी सी भविष्य वाणी। सबसे पहले मेष राशि। मेष वालों के लिए आज का दिन पढ़ाई के मामले में अनुकूल रहेगा। शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए सबसे ज्यादा सकारात्मक होगा। व्यापार आपका बेहतरीन चलेगा, रुके धन की प्राप्ति होगी, लेकिन प्राइवेट सेक्टर आपके लिए इतना अनुकूल नहीं है जितना आप सोचते हैं। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में अनावश्यक बाधाएं और रुकावटें आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए विलक्षण है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बेहद विलक्षण भूमिका निभाएगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा तनावग्रस्त रहेगा। आज उलझनें बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन को लेकर के बहुत शुभ सोचिएगा। लव लाइफ आपके लिए सकारात्मक रहेगा, शुभ रहेगा। लव लाइफ में हर प्रकार की शुभता आपको मिलने जा रही है। स्वास्थ्य आपके लिए उठापटक वाला रहेगा। हेल्थ इश्यूज बहुत आ सकती है। स्वास्थ्य में कुछ रुकावटें अचानक से आपको परेशान कर सकती हैं।
उपाय क्या करना चाहिए? आज माँ गायत्री को ध्यान में करके 24 बार गायत्री मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के काम में हस्तक्षेप नहीं करना है। नीला रंग शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, मानसिक परेशानी रहेगी, पढ़ाई नहीं कर पाएंगे आप। शिक्षा के क्षेत्र में आपको कुछ मुश्किलें आएंगी। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस के साथ कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। व्यापार को लेकर के आप अकस्मात तनाव में आ सकते हैं। आज प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए अनाच अचानक कुछ ऐसी स्थिति भी आ सकती है जो आपके लिए परेशानी का कारण बने। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में आँच आएगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अनुकूल रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। आज प्रमोशन के चांसेस बन सकते हैं। दाम्पत्य जीवन आपके लिए सकारात्मकता का फल देगा। दाम्पत्य जीवन सबसे ज़्यादा शुभ होगा। लव लाइफ के लिए उलझन बढ़ रही है। लव लाइफ आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती है। लव लाइफ में इधर उधर की करना भारी पड़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में वृषभ राशि वालों को आंख और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज किसी छोटे बच्चे को दूध, चॉकलेट, खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज बड़ों का आज्ञा टालिएगा मत। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत 61। मिथुन राशि, आपके लिए सब कुछ बहुत सकारात्मक है। पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं आएगी। हर हाल में उन्नति आपके लिए सामने है। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में आई बाधाएं दूर होंगी, व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, तनाव से मुक्ति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में कोई दोष नहीं दिखाई देता। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आ सकती हैं। आज किसी तरह के जांच में उलझ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में संतान को लेकर के चिंता का विषय बनेगा, लेकिन लव लाइफ आपके लिए अनुकूल रहेगी। शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य आपके लिए शुभ होगा। हेल्थ में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। थोड़ा बहुत कमर में दर्द और सर्दी जुकाम दोपहर के बाद संभव हो सकता है। मिथुन राशि के लिए दिनांक 10 दिसंबर दिन गुरुवार को क्या उपाय करना चाहिए? आज माँ दुर्गा को एक लौंग अर्पित करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? मिथुन राशि वालों को जल्दीबाजी में कोई फैसला नहीं लेना है। ग्रे कलर शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, लाभ के अवसर बनेंगे। पढ़ाई आपके लिए अनुकूल रहेगी। शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार में कुछ तनाव आ सकता है। बिजनेस को लेकर के आज थोड़ा सा सजग रहने की आवश्यकता है।
प्राइवेट सेक्टर कर्क राशि वालों के लिए आज नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होगा। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आएंगी। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के आप बिल्कुल सजग रहिएगा। आज किसी तरह की जांच में भी उलझ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत कर्क वालों के लिए आज नहीं है। लव लाइफ में अनावश्यक चिंता बढ़ सकती है। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। लव लाइफ हर हाल में आपके पास समस्याओं को पैदा कर रहा है। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। स्वास्थ्य को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। सजगता खान पान को लेकर के है। दवाओं का समय पर सेवन करना। उपाय क्या करना चाहिए कर्क राशि के लिए? आज एक माला दुर्गा मंत्र का जाप ओम दुम दुर्गायै नमः कर लीजिएगा नहाकर। क्या नहीं करना है आज? किसी को सलाह नहीं देना। स्लेटी रंग शुभ है। इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, तनाव से मुक्ति बिल्कुल सामने है। हर हाल में आपके लिए सकारात्मकता रहेगी। आप पर हर प्रकार की शुभता मिलने वाली है। आज पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार के लिए कुछ नुकसान हो सकता है। बिजनेस को लेकर के आज चिंता की आवश्यकता रहेगी कि रिस्क लेंगे भारी पड़ेगा। पार्टनरशिप टूट सकती है। सिंह राशि, प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी। किसी प्रकार की दुरूह स्थिति नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में सब कुछ बहुत शुभ रहेगा। वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आएंगी आज। प्रमोशन के लिए पैरवी आदि ना करें तो बेहतर है। कुछ मुश्किलें अचानक से आपको परेशान करेंगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अनुकूल है। गवर्नमेंट सेक्टर में सब प्रकार की शुभता मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए लाभ के अवसर पैदा करेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए तनावग्रस्त करेगा। दाम्पत्य जीवन में तमाम प्रकार की दिक्कतें आ सकती हैं। लव लाइफ आपके लिए किसी तरह की दिक्कत नहीं करेगा। लव लाइफ में सब प्रकार की शुभता रहेगी। आज शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में सिंह राशि वालों को एक प्रकार की विशेष लाभ की स्थिति है। स्वास्थ्य आपका बेहतरीन चलेगा। स्वास्थ्य में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। उपाय क्या करना चाहिए सिंह राशि वालों को? उपाय के तौर पर सिंह राशि वालों को आज का दिन बेहतर करने के लिए ओम दुम दुर्गायै नमः इस मंत्र का जाप करना है। क्या नहीं करना? आज काला रंग नहीं पहनना। हरे रंग की शुभता है। साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, लाभ के अवसर बनेंगे। तनाव से मुक्ति मिलेगी। शुभता होगी। आज हर हाल में आप प्रसन्न रहेंगे।
कन्या राशि, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से सकारात्मक सोच विकसित करिएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में शुभता की तमाम स्थितियां रहेंगी। प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अवसर देगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए हर प्रकार की शुभता देगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन में सकारात्मकता रहेगी। लव लाइफ आपके लिए तनाव से बाहर निकालेगा। लव लाइफ में एक अलग तरह की शुभता मिलने जा रही है। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट और आंख की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज हरी सब्जी का दान जरूरतमंद को करना शुभ होगा। क्या नहीं करना कन्या राशि वालों को? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है, बढ़ चढ़ करके बात नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, एक अलग तरह का अवसर आपके पास आएगा। सकारात्मक स्थिति आपके लिए तैयार रहेगी। तनाव से मुक्ति मिलेगी, लाभ के अवसर बनेंगे। तुला राशि के लिए आज पढ़ाई अच्छी करेंगे, लेकिन व्यापार में समस्याएं आ सकती हैं। बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। व्यापार को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है। प्राइवेट सेक्टर में हर प्रकार की शुभता रहेगी। आज नौकरी में प्रमोशन के चांस है। नई नौकरी के लिए प्रयास कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलों का हल निकलेगा। बॉस के साथ लय बनेगा। आज दाम्पत्य जीवन आपके लिए एक अलग तरह का ऑरा क्रिएट करेगा। पति पत्नी के बीच आई बाधाएं दूर होंगी। लव लाइफ की स्थिति आज बैलेंस्ड रहेगी। एक दूसरे को समझने का प्रयास सफल होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन की समस्या हो सकती है। आंखों में तकलीफ होगी। दोपहर के बाद डाइजेशन प्रॉब्लम भी हो सकती है। तुला राशि के लिए आज प्रयोग क्या करना चाहिए? आज तुला राशि वालों को भगवान गणेश के समक्ष एक घी का दीपक जलाना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के काम में हस्तक्षेप नहीं करना। स्लेटी रंग शुभ है। बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, एक अलग तरह का प्रभाव आपके लिए बना रहेगा। वृश्चिक राशि के लिए मुश्किलों का हल निकलेगा। पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार में दिक्कतें आएंगी। बिजनेस को लेकर के आपको किसी तरह की चिंता नहीं है। व्यापार को लेकर के आप सावधान रहिएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है। प्राइवेट सेक्टर में एक अलग तरह की शुभता रहेगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत आ सकती है। आज किसी न किसी रूप में उलझे दिखाई देंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पूरी तरह संतुलित रहेगा। पति पत्नी के बीच किसी तरह की दिक्कत परेशानी दूर दूर तक नहीं है। लव लाइफ के लिए भी स्थिति आपकी सामान्य से बेहतर आज नजर आ रही है। शादी की चर्चा अब आप देख लीजिए, टालना चाहें तो टाल दें तो बेहतर रहेगा। वृश्चिक राशि, क्या करना चाहिए आपको?
स्वास्थ्य बता देते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन प्रॉब्लम रहेगी, कमर में दर्द रहेगा, घुटने की तकलीफ हो सकती है। उपाय के तौर पर आज के दिन को बेहतर करना चाहते हैं तो माँ दुर्गा के समक्ष घी का दिया जलाना शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज दोस्तों से ज़्यादा झूठ नहीं बोलना है। गुलाबी रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, रुके काम बन जाएंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में नई जगह एडमिशन हो सकता है। व्यापार के लिए कुछ मुश्किलें आएंगी, बिजनेस को लेकर के सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए हर प्रकार की शुभता देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन में हर प्रकार की मुश्किलों का हल निकलेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए एक अलग तरह की सकारात्मकता दे रहा है। लव लाइफ आपके लिए अनुकूलता देगा। लव लाइफ में किसी तरह के तनाव की स्थिति नहीं है। लव लाइफ बैलेंस्ड रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में धनुराशि वालों को आज पेट और बैक की प्रॉब्लम परेशान कर सकता है। धनुराशि वालों को प्रयोग क्या करना चाहिए आज? ड्राई फ्रूट्स किसी बुजुर्ग को देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज किसी को उधार मत दीजिएगा। बादामी रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, पढ़ाई के मामले में आज दिक्कत आ सकती है। शिक्षा आपकी आज बहुत अच्छी नहीं रहेगी। दिनांक 10 दिसंबर दिन गुरुवार, पढ़ाई में आज थोड़ा सा लेजीनेस आएगा। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक नुकसान से आपको बाहर निकलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूलता देगा, प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है, थोड़ा सा सावधान रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आएंगी आज, कोई बड़ा वर्कलोड आपको परेशान करेगा। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे, संतान सुख मिलेगा। आज लव लाइफ की स्थिति में बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। लव लाइफ में कुछ तमाम मुश्किलें आपको परेशान कर सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, घुटने की तकलीफ और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए मकर राशि वालों को? आज का दिन बेहतर करने के लिए बस एक चीज़ का ध्यान देना है। अगर आपको कुछ अच्छा करना है, दाहिनी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़क लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज लाल रंग नहीं पहनना है, नीले रंग की शुभता है। इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, तनाव बढ़ सकता है, परेशानी आज अचानक से आएगी, मुश्किलों का आज एक अलग पहचान दिखेगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए नई नौकरी की संभावनाएं बनती हुई दिखाई देती हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में आज देखा जाए तो प्रमोशन के लिए प्रयास किया जा सकता है, किसी तरह की ऐसी स्थिति नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। पति पत्नी के बीच हर हाल में एक अलग तरह की पहचान छिड़ेगी।
लव लाइफ आपके लिए अनुकूल है। लव लाइफ में किसी तरह का तनाव नहीं आएगा, शुभता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में कमर में दर्द, पेट की शिकायत और आंखों की तकलीफ हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए कुंभ राशि वालों को? आज काला रंग पहन लेना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? दूसरों के ऊपर अपने विचार नहीं थोपने हैं। काले रंग की शुभता है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मीन राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में लाभ होगा, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा प्रतिकूल रहेगा, प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अवसर पैदा करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता आएगी। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता देगा, दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आ रही है। दाम्पत्य जीवन को लेकर के आपको बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। लव लाइफ थोड़ी सी मुश्किल पैदा कर रहा है। लव लाइफ में अचानक से तनाव आ सकता है। लव लाइफ आपके लिए अनुकूलता है, लेकिन अपने आप को सजग रखें आप। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, घुटने की तकलीफ और आंखों की तकलीफ हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज चावल का दान शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज अपने मन से दूसरों को समझौता या सलाह न दीजिएगा। सफेद रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर के मीन तक अब आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष ब अक्षर, वृषभ त, मिथुन व अक्षर, कर्क म, सिंह स अक्षर, कन्या द, तुला न अक्षर, वृश्चिक रा, धनु ल अक्षर, मकर पा, कुंभ क अक्षर, मीन ज। आपके अपने शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर इन्हें लिख करके अपने पास रख लीजिएगा। चलते चलते आज की सक्सेस की जो दिनांक 10 दिसंबर दिन गुरुवार को आपके लिए सुपर फेवरेबल बना देगी। जानते हैं आज की सक्सेस की। उल्टी नाक की सांस अपनी हथेली पर छोड़े तीन बार हो गया, एक बार भी कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो 16 दिसंबर तक आप हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं। इसके बाद 17-18 दिसंबर को आप इंदौर में मिल सकते हैं। 20-21 दिसंबर आप हमसे मुंबई में मिल सकते हैं। थैंक यू सो मच आपके इस प्यार के लिए। अनुमति चाहेंगे, मोहब्बत बनाए रखिएगा और मिलने के लिए निन्यानवे दस उनतीस अट्ठारह पचास दिनेश के नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप तुरंत कर लीजिएगा। चलते हैं, कल फिर मिलेंगे इसी चैनल पर। नमस्कार।